बिसमेलायराह्मालराहीम, आज का जो हमारा टॉपिक है वह है क्रोमोसॉम्स, आज हम क्रोमोसॉम्स को स्टी करेंगे क्रोमोसॉम्स कबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख देते हैं, डेफिनेशन क्या है It is a Thread Like Structure That Appear Inside the Nucleus At the Time of Cell'dمن येап मैं a pair होता है celtwen, जब cell ने Divide होना होता हि तब ये अप een appear hort你好 ये cell के nucleus के अंदर present होता है, जैसे कि ये एक cell है और इसके अंदरériर rougिस है numericalis के अंदर chromosome पाया जा रहा है इसका अगर हम cross section देखें तो हमें ये इस Lubrawous से बड़ा सा करके देखें तो ऐसे नजर आएगा यह क्रोमोसॉम है और यह इसके आर्म्स है यह जो दर्मयान में है इसको हम सेंट्रो मेर कह रहे हैं सेंट्रो मेर के ऊपर जो है वो क्रोमोसॉम्स है अब क्रोमोसॉम्स के अंदर अगर हम स्टडी करें तो फर्दर स्टडी कर है कि इसके अंदर DNA है DNA double standard structure है या इस तरह से coil हुआ हुआ है ये structure इस तरह से coil हुआ होए है tidak को इस कोईं tucked कर के अंदर हम देखें तो किस की arrangement है नुब्लु County stated in alignment haid में इस DNA double standard yeariegol È a दिकर कई स्थेक्चर के अंदर nucleotides की arrangement है इसकी definition हमने देख ली है कि एक threadle structure है जो nucleus के अंदर पाया जाता है at the time of cell division it is present in the nucleus of eukaryotic cells ये eukaryotic cells के अंदर पाया जाता है at the time of cell division इसकी अगर हमें example देखें most common example है human की human के अंदर total number 46 chromosomes होते हैं और अगर हम इनको पेर की शकल में देखें तो वह 23 पेर बनते हैं एक नॉमसों ड्रा किया हुआ है यह इसका एक arm है यह इसका दूसरा arm है और यह जो center में इसका जो structure है centromere है human की example ली थी कि 46 chromosome 23 पेर में होते हैं अब हम इसकी टाइप देखेंगे कि इसकी कितनी टाइप और कितने में यह डिवाइड है on the basis of centromere हमने इसकी टाइप देखनी है on the basis of centromere हमने इसकी टाइप देखनी है सबसे पहले सकी टाइप है metacentric सेकेंड टाइप सब metacentric और थर्ड टाइप acrocentric और लास्ट वन इस तीलो सेंट्रिक लास्ट वन तीलो सेंट्रिक अब सबसे पहले हम एक एक करके इंको स्टड़ी करेंगे यह बहुत इंपोर्टन कोस्टेन है बोड में बहुत ज़दा पूछा जाता है सबसे पहले है metacentric metacentric centromere की बेस पे अगर हम इसको study कर रहे हैं तो हमने देखना है कि centromere इस metacentric में centromere बिल्कुल center में present होता बिल्कुल center मे एक arm इधर एक arm इदर और यह बिल्कुल center में present है अगर हम इसका structure देखें तो इसका structure sound इसका structure V-shaped structure बनता है V-shaped structure अभी हमने इसको उल्टा करके देखा है इसको सिधा करके देखेंगे तो V-shaped structure बनेगा इसका उसके बाद है sub metacentric सब मेतासंट्रिक में हमने देखना है कि तोड़ा सा उपर इस जीटली मूफ कर गया स्मस्ट कर गया है निमेद मुवुमेंट से इक गर SHARGO स्ट्रेंटर अब हमारी थार्ड टाइप है एक्रोसेंट्रिक पढ़ा कि जो सेंट्रोमेर थोड़ा सा ओर मुव किया था यहां थोड़ा सा और उपर मुव कर जाएगा यहां बिलकुल यह जो उपर वाला आर्म है बिल्कुल और जब के नीचे वाला बहुत बढ़ा हो इसकी तो ये शेप्ट बनेगा ये ये और ये इसके उपर एक वह सेंटर मेर है अगर हम तीलो सैंट्रिक इसकी फॉर्ट टाइप है जिसको हम स्टुडी करने लगे हैं इसके पॉइंट पर इसके एज पर आजाएगा बिलकुल इसके पॉइंट पर और अम इसको देखें तो इसका structure बनेगा अब हम आगे एक definition study करने लगे हैं क्रोमोसॉम से related है कारियो टाइप कारियो टाइप वेरी वेरी इंपोर्टन शोर्ट कोस्तन है बहुत दफा पूछा जाता है बोड में तो इसको जो है वह आपने अच्छे तरीके से कर लेना है इसका पूछा जाता है और इसकी definition पूछी जाती है अब इसकी definition क्या है वो हमने देखनी है अब पर्टिकुलर अरे ओफ क्रोमोसॉम से डैट एड इंड इंड विएल पोजैस इस कॉल्ड कारियो टाइप इसमें उन्होंने बताया कि ऐसी अरेजमेंट ऐसी पर्टिकुलर अरेजमें उसब्सक्राइप के अंदर पर्वएशा बॉसरों के अंदर डूसरी स्पीकें लियूंत के अंदर इंड इंड डीफियर्ट अंदर इंडी अरेक्टी goshus ऌने हो इसिव्ड इसका इंड बंडियूम स्पिकाटी में कारता है अगर किसी प्लांट में है तो हम उसको स्टडी कर सकते हैं अगर किसी इंसान में है तो उसको स्टडी हो सकती है और किसी एनिमल में है तो उसको स्टडी के अज़सता है लोवर एनिमल है तो तैंक यू फॉर वाचिंग अगर आपको कोई भी मसला हो इस लेक्चर में तो आप क